Hello friends, triple five Shakti channel में मैं रत्ना एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि डिवाइन फेमिनाइन अपनी codependency कैसे हील कर सकती हैं, अपना लाइफ पर्पस कैसे फाइंड कर सकती हैं, और अगर उनको पैसे की प्रॉब्लम है यानी money blokege है, उनका करियर सही नहीं चल रहा है, उनको जॉब नहीं मिल रही है, या जिस भी तरीके का ब्लॉकेजेस आ रहा है उनके codependency के इशू को हील करने में, मनी ब्लॉक के इशू को हील करने में, तो उसके लिए मैं यहाँ पे आज कुछ इनर वर्क बताऊँगी, कुछ मंत्र बताऊँगी जिससे कि आप अपनी वो ब्लॉकेजेस रिमूव कर सकते हैं। और अगर आप अपनी लाइफ में पैसे से रिलेटेड या करियर से रिलेटेड किसी चीज़ में स्टक पड़े हैं, बहुत ज़्यादा codependency में है, तो वो चीज़ आप अपना रिमूव कर सकते हैं। जो भी उसके बीच में आपके करियर में जो भी बाधा है, आपके सक्सेस में जो भी बाधा है आ रही है, जिसकी भी वजह से आ रही है, जिस भी निगेटिविटी की वजह से आ रही है, वो चीज़ रिमूव हो जाएगी और आपका माइंड क्लियर हो जाएगा, आपका पाथ आगे का सक्सेस का, अबंडेंस का क्लियर हो जाएगा। तो फिर इसके लिए आपको क्या इनर वर्क करना है ये इस वीडियो में आज मैं बताऊंगी। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मुझे एस्ट्रोलॉजी वगैरह ज़्यादा नहीं आती और मैं नॉर्मल चीज़ों पे, अट्रैक्शन पे, मैनिफेस्टेशन पे उतना बिलीव नहीं करती। अट्रैक्शन मैनिफेस्टेशन मेरे लिए ज़रूर है, वो समय के अनुसार ही होता है। मैं उस पर विश्वास नहीं करती कि ऑटोमेटिक हो जाएगा मैनिफेस्टेशन, नहीं। मैं कर्म पे विश्वास करती हूँ कि हम कुछ करेंगे कर्म, तब जाके वो मैनिफेस्टेशन होगा। हम कुछ तपस्या करेंगे, इनर वर्क करेंगे, साधना करेंगे, तब जाके उसका फल हमें मिलता है। मैं मैनिफेस्टेशन के triple three five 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 ये सब जो रूल्स होते हैं उस पर ज़्यादा बिलीव नहीं करती। वो छोटे मोटी चीज़ों के लिए हैं, मनी ब्लॉक जैसे बड़ी चीज़ के लिए नहीं है। क्योंकि अगर आप आप codependency में हैं, अगर आप कहीं पे स्टक पड़े हैं, अगर आपको पैसे की प्रॉब्लम है, तो वो सिर्फ छोटे मोटे मैनिफेस्टेशन से दूर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि उसके बीच में अगर आपको मनी ब्लॉक है और करियर में बाधा है, तो उसके बीच में कुछ बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी होती है, कुछ नेगेटिव चीज़ होती है आपका माइंड में, कुछ नेगेटिव चीज़ जो उसको ब्लॉक करती है, जो आपके सक्सेस अबंडेंस को ब्लॉक करती है। ये मैंने देखा है। ज़्यादातर लोगों के sessions लेती हूँ, एस्ट्रोलॉजी पे तो मैं ज़्यादा विश्वास नहीं करती, लेकिन जो मुझे डाउनलोडिंग होती है, जो भी मुझे साईं बाबा के मैसेजेस मिलते हैं, उसके थ्रू जब मैं लोगों को गाइड करती हूँ तो डेफिनेटली वो फ़र्क पड़ता है। बहुत सारी कॉमन चीज़ें देखी, जैसे कि जो लोग भी बहुत ज़्यादा codependency में हैं, जिन लोग का करियर ब्लॉक है, जिन लोगों को जॉब इतने दिन से ढूंढ रहे हैं नहीं मिल रही है, या जो लोग मेहनत बहुत ज़्यादा करते हैं उनको रिज़ल्ट कम मिलता है, ये सारी चीज़ों में मैंने जो ब्लॉकेजेस देखे वो लगभग सेम थे। और कुछ ऐसी कुछ ऐसी मंत्राज हैं, कुछ ऐसे इनर वर्क हैं जिनको करके आप वो ब्लॉकेजेस को रिमूव कर सकते हैं।
और जैसे ही ये चीज़ें रिमूव होती हैं, जैसे ही आपके और आपके सक्सेस के बीच में, आपके करियर के बीच में, आपके लाइफ पर्पस के बीच में से वो नेगेटिविटी रिमूव होती है, तो आपको खुद दिखने लगता है कि आपके लाइफ में कितने सारे चेंजेस आ रहे हैं। पैसे आने के रास्ते वो भी जो ब्लॉक पड़े थे, करियर भी जो ब्लॉक पड़ा था, कहीं आपको जॉब ही नहीं मिल रही थी, कोई रास्ता ही नहीं खुल रहा था, वो सारे रास्ते आपके खुलने लगते हैं। आपके सक्सेस के अबंडेंस के रास्ते आपके सामने खोले जाने लगते हैं। ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं ईश्वर आपसे अपेक्षा करते हैं कि आप ही के अंदर ब्लॉक है, पहले आप उसको रिमूव करें, पहले कुछ आप ऐसा कर्म करें तभी तो आपको फल मिलेगा, है ना। बैठे बिठाए तो किसी को कुछ भी नहीं मिलता, थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ती है, चाहे आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हो या किसी नॉर्मल जर्नी में या किसी कोई नॉर्मल पर्सन हो आप, आपको जो भी मिलता है मेहनत से ही मिलता है। तो ठीक है फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम अब इनर वर्क की बात करते हैं कि वो क्या-क्या आपका इनर वर्क आप करेंगे जिससे कि आपका codependency, मनी ब्लॉक या फिर आपके कैरियर में कोई भी बाधा रिमूव हो सकती है। सबसे पहले मैं आपको इन तीन चार जो भी इनर वर्क है उनके नाम बता देती हूँ, उसके बाद फिर मैं बताऊँगी कि कैसे फिर आप उसको एग्जीक्यूट करेंगे। तो देखिए, बाकी सारे इनर वर्क बताने से पहले पहला इनर वर्क तो मैं आपको यही बताऊंगी कि एंसेस्टर कर्स, अगर कोई भी एंसेस्टर कर्स है आपके ऊपर तो आपका मनी ब्लॉक रिमूव नहीं होगा। तो सबसे पहला काम आप एंसेस्टर कर्स अपना रिमूव करें। अगर नहीं पता है कि एंसेस्टर कर्स है आपके ऊपर तो पता करें, और अगर एंसेस्टर कर्स है तो उसको रिमूव कीजिए। और अगर आपको पता है कि काल सर्प दोष या एंसेस्टर कर्स आपके ऊपर है या कोई नेगेटिव एनर्जी आपके ऊपर है और आप फिर भी हाथ पे हाथ रख के बैठे हैं, उसको बिल्कुल रिमूव करने के लिए कुछ भी नहीं कर रहे हैं, कोई भी गाइडेंस नहीं ले रहे हैं, तो ये गलत है। आपका जो ट्विन फ्लेम जर्नी वो स्टक ही रह जाएगा, आगे आप नहीं बढ़ पाएंगे। ठीक है, तो फर्स्ट इनर वर्क, कोई भी इनर वर्क करने से पहले, मनी ब्लॉक या कोई भी हीलिंग करने से पहले अगर आपके ऊपर एंसेस्टर कर्स है तो उसको हील करें। बिना इसको हील किए आप ट्विन जर्नी में आगे नहीं बढ़ सकते। और मनी ब्लॉक तो बिल्कुल ही नहीं रिमूव होगा, क्योंकि ये जो एंसेस्टर कर्स या काल सर्प दोष या कोई नेगेटिव एनर्जी डार्क एंटिटी होती है वो सबसे ज़्यादा आपके सक्सेस, आपके करियर पे ही इफ़ेक्ट करती है। ठीक है, तो फर्स्ट एंसेस्टर कर्स हीलिंग ये आपका फर्स्ट इनर वर्क है। आप अगर सक्सेस होना चाहते हैं, codependency से बाहर आना चाहते हैं, कुछ बनना चाहते हैं, तो इसके लिए। दूसरा इनर वर्क है आपका सन mantra sadhana. सूर्य की mantra sadhana कीजिए, कैसे भी नेगेटिविटी है वो रिमूव हो जाएगी। अगर एंसेस्टर कर्स है भी तो भी आप सन की remedy करते हैं तो आपको काफ़ी उससे बेनिफिट मिलेगा। आपके ऊपर किसी भी तरीके की नेगेटिविटी है या आपके माइंड में, आपके करियर में किसी भी तरीके का ब्लॉकेजेस है तो वो भी रिमूव होता है। अब इसको कैसे करना है ये बता देती हूँ। देखिए, सुबह सूर्यदेव को जल देना तो बहुत ज़रूरी है। जब से आप सन मंत्र करना स्टार्ट करें, सूर्य की पूजा करना स्टार्ट करें, तभी से आप सूर्य को जल देना भी स्टार्ट करें। सूर्य को अर्घ देते हैं ना, आप सबको पता होगा, तो सूर्य को जल भी दें साथ में, और सुबह नहा धो के सूर्य की mantra sadhana करें। सूर्य के दो इफेक्टिव मंत्र हैं, एक तो है ओम सूर्य देवाय नमः, ये नॉर्मल है, और एक दूसरा है ओम जपा कुसुम संकाशम, ऐसे करके चार लाइन का है, वो यूट्यूब पे आप सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। तो ये जो सन की remedy है, सन का mantra sadhana है, इसको करके आप अपने करियर में ग्रोथ हासिल कर सकते हैं, अपना लाइफ पर्पस भी रिवील कर सकते हैं। अगर आपका सोल पर्पस आपको करना है, उसमें ब्लॉकेजेस आ रहे हैं, नहीं समझ में आ रहा है कि कैसे आगे बढ़ें, तो भी इसके लिए आप सन मंत्र कर सकते हैं। बस सिंपली mantra sadhana करने से पहले आपको संकल्प लेना होता है कि मैं ये mantra sadhana इतने दिन करूँगी या करूँगा, और मैं इस पर्टिकुलर पर्पस के लिए स्टार्ट कर रही हूँ मंत्र करना। ठीक है, इतना इंटेंशन आपको देना पड़ता है संकल्प लेने से पहले। आप संकल्प एक दिन पहले भी ले सकते हैं, जैसे कि अगर आपको कल से स्टार्ट करना है तो आप आज ही से संकल्प ले लीजिए कि आ, मंदिर में पूजा के सामने खड़े होकर आप संकल्प ले लीजिए कि मैं रोज़ नहा धो के सूर्यदेव की mantra sadhana करूँगा, मेरा ये पर्पज़ है और इसीलिए मैं mantra sadhana करूँगा। मुझे अपने अंदर की या अपने मनी से रिलेटेड या अपने करियर से रिलेटेड अपने अंदर के सारे ब्लॉकेजेस रिमूव करने हैं, इसीलिए मैं ये mantra sadhana कर रहा हूँ या कर रही हूँ। तो ये आपको इंटेंशन डालनी होती है। इसी तरीके से अगर आप सोल पर्पस अपना फाइंड करना चाहते हैं तो भी आप सन मंत्र करने से पहले जब संकल्प लेंगे तो अपना सोल पर्पस के लिए बोल दीजिए कि मैं अपने सोल पर्पस के लिए जानने के लिए करना चाहता हूँ या चाहती हूँ। और अगर आप बहुत ज़्यादा codependency में हैं, अपने हस्बैंड पे या अपने डीएम पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हैं, या अपने खर्चे के लिए अपने फैमिली पे ही डिपेंडेंट हैं, ठीक है, ऐसे बहुत सारे फेमिनाइंस के साथ होता है, तो भी आप अपनी इस codependency को हील करने के लिए, मनी ब्लॉक को हील करने के लिए या कोई अच्छा जॉब पाने के लिए आप ये mantra sadhana कर सकते हैं। तीसरा जो इनर वर्क आप कर सकते हैं उसका वो है बुद्ध mantra sadhana। बुद्ध का एक मंत्र है, बीज मंत्र, ओम ब्राम ब्रीम ब्रोम सह बुद्धाय नमः। ये भी जो मंत्र है वो बहुत ही इफ़ेक्टिव, बहुत ही पावरफुल मंत्र है। ये आपके करियर में, आपके सक्सेस में, आपके माइंड में जो भी ब्लॉकेजेस हैं आपके करियर को लेकर, या फिर आप कर नहीं पा रहे हैं, सोचते हैं लेकिन कर नहीं पा रहे हैं, तो आपके माइंड में ही कहीं ना कहीं ब्लॉकेजेस है। वैसे सारे ब्लॉकेजेस हमारे सबकॉन्शियस माइंड में ही होते हैं। तो ये जो मंत्र है वो आपके बुद्धत्व से रिलेटेड होता है, आपकी बुद्धि से रिलेटेड होता है, तो वो आपकी बुद्धि को शार्प कर देता है, आपके माइंड को क्लियर कर देता है ये मंत्र। और अगर आप इंटेंशन भी डाल देते हैं संकल्प लेने से पहले, यानी ये mantra sadhana करने से पहले जब आप संकल्प लेते हैं तो अगर आप इंटेंशन भी डाल देते हैं कि मुझे इस चीज़ के लिए मंत्र ये करना है, तो वो डेफिनेटली आपका पूरा होता है। ठीक है, तो आ, मंत्र करने से पहले आपको प्रेयर करना पड़ता है, एक रुद्राक्ष की माला लेनी पड़ती है, अपने सामने एक लोटा जल लेकर रखना पड़ता है और फिर आपको भगवान से प्रेयर करके फिर मंत्र करना स्टार्ट करना पड़ता है। 108 मंत्र डेली कीजिए, मतलब एक माला डेली कीजिए। और ये mantra sadhana सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव तभी होगी जब आप पूरा ध्यान दे के और मंत्रों पे ध्यान लगा के और नहा धो के सुबह mantra sadhana करते हैं। तो बुध का भी और सूर्य का भी सुबह ही mantra sadhana करनी है, संकल्प के साथ डेली, एक भी दिन नहीं छोड़ना। अगर पीरियड है तभी छोड़िए और जितने दिन पीरियड है उतना दिन दिन मत कीजिए और उसके बाद उतना दिन जितना आपने छोड़ा होगा उतना एक्स्ट्रा कर दीजिए।
उतना
और ये जो दोनों mantra sadhanaएं मैंने बताई हैं वो दोनों 27 दिन तक आपको करना है, ठीक है। टोटल आपको 27 दिन करना है।
इन दोनों मंत्रों में से कोई भी एक mantra sadhana आप कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं आप दोनों करें। अगर आप ancestor curse हीलिंग के लिए भी, अ, जो कर रहे हैं तो आप ये अलग से ये सब साधनाएँ ना करें। ancestor curse हील होने के बाद आपकी codependency हील हो जाएगी। और अगर ancestor curse हील होने के बाद भी codependency आपकी हील नहीं हो रही है तो आप मुझसे money blokege healing session ले सकते हैं या codependency healing sessions ले सकते हैं।
और अब आपको पता कैसे लगेगा कि ये mantra sadhana वर्क कर रही है? जब आप mantra sadhana करना स्टार्ट करेंगे तो 10 दिन 15 दिन के अंदर ही आपको इफ़ेक्ट थोड़ा-थोड़ा दिखना शुरू हो जाएगा उसका, चीज़ें क्लियर होने लगेंगी, चीज़ें आपके अराउंड चेंज होने लगेंगी, तब आप समझ जाइएगा कि हाँ ये मंत्र इफ़ेक्ट कर रहे हैं। और जो वो एक लोटा जल मैंने बोला अपने सामने रखने के लिए, उसको अपने ऊपर छिड़क लेना है mantra sadhana करने के बाद, और उस, अ, जल को तुलसी में डाल देना है या किसी पौधे में डाल देना है, ठीक है। और सूर्य को भी डेली जल तो चढ़ाना ही है जब आप सन मंत्र करेंगे तब, ठीक है फ्रेंड्स। इसके अलावा एक और चीज़ आप कर सकते हैं, आ, माता लक्ष्मी की mantra sadhana कर सकते हैं या फिर भगवान गणेश का। देखिए मैं गणेश जी जो होते हैं वो रूट चक्र के देवता होते हैं। रूट चक्र के देवता मतलब कि जब मुझे अपना रूट चक्र एक्टिवेट करना था तो मैंने गणेश जी की mantra sadhana बहुत समय तक करी थी, लगभग 2-3 महीने तक। गणेश जी की mantra sadhana करने से आपका रूट चक्र भी एक्टिवेट हो जाता है और आपकी लाइफ में जो भी अबंडेंस है, सक्सेस है, आपका लाइफ पर्पस रिवील, वो सब होने लगता है। आप अगर बहुत ज़्यादा codependency में हो तो सब भी अपने आप ही ख़त्म होने लगता है, आपकी लाइफ में अबंडेंस आना शुरू हो जाती है। बस उसमें भी आपको इंटेंशन डालना होता है कि आप ये मंत्र कर रहे हैं तो किस रीज़न से कर रहे हैं, आपको क्या चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। बाकी लक्ष्मी जी का भी mantra sadhana आप कर सकते हैं, मंत्र आप यूट्यूब पे सर्च कर लीजिएगा। गणेश जी का भी मन-, मंत्र होता है ओम गंग गणपतये नमः ऐसे करके, तो उनका भी मंत्र आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा, बस आप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे आपको सिंपल बताया कि आपको कैसे करना है mantra sadhana, और बिल्कुल बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इसमें पूजा पाठ नहीं होता है, सिर्फ आपको मंत्र जाप ही करना होता है, एक लोटा जल और रुद्राक्ष की माला लेकर के, और साफ़ सुथरा होकर के नहा धो के, और संकल्प के साथ एक भी दिन छूटना नहीं चाहिए किसी भी रीज़न की वजह से, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसी तरीके से mantra sadhana से आप अपने लाइफ की कोई भी नेगेटिव एनर्जी या फिर codependency या मनी ब्लॉक या करियर में किसी भी प्रकार की बाधा हो वो सब रिमूव कर सकते हैं, अच्छा जॉब पा सकते हैं और सेल्फ डिपेंडेंट बन सकते हैं। और अगर आपने ancestor
कर्स हील कर लिया, आपको बहुत समय हो गया है ये जर्नी में आए हुए, फिर भी अभी codependency में है, हील नहीं हो रही है, तो डेफिनेटली कुछ और ब्लॉकेजेस होगा। तो इसके लिए आप मुझसे codependency हीलिंग सेशन ले सकते हैं, मनी ब्लॉक हीलिंग सेशन ले सकते हैं। और अगर आप सोल पर्पस भी जानने के लिए mantra sadhana नहीं करना चाहते हैं तो आप सोल पर्पस का भी सेशन ले सकते हैं। पर्सनल रीडिंग के थ्रू आपका क्लियर कर दिया जाएगा कि सोल पर्पस आपका आगे चल के क्या है और उसको आपको कैसे करना है। और बाकी अगर आप खुद से करना चाहते हैं तो थोड़ी सी मेहनत भी कर लीजिए। ओके फ्रेंड्स, तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। ओम नमः शिवाय, ओम साई।